दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने पांच ऐसे जुमले चुने हैं जो हमारी रोज़मर्रा की बोलचाल का हिस्सा हैं। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि जब हम इस तरह के जुमले बोलते हैं, मसलन ऊपर वाला, अमेरिका जाने वाले, दिल्ली का रहने वाला, ऊपर वाले कमरे में दूध वाली चाय, तो जुमले आपके सामने हैं। ऊपर वाला हमको हर वक्त या हर समय देखता है। इस हवाई जहाज में अमेरिका जाने वाले लोग थे। वो दिल्ली का रहने वाला है, उसे मुंबई अच्छा नहीं लगता है। क्या वो ऊपर वाले कमरे में रहती है? मुझे दूध वाली चाय पसंद है। तो आज हम देखेंगे कि जब हम बात करते हैं इंग्लिश में तो हम किस तरह से इन जुमलों को बोलते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है कि इस हवाई जहाज में अमेरिका जाने वाले लोग थे। इन दिस एयरप्लेन, इस हवाई जहाज में, there were people who were going to America. America जाने वाले लोग थे, यानी people who were going to America. ये इसका इंग्लिश में तरीका है। वो दिल्ली का रहने वाला है, उसे मुंबई अच्छा नहीं लगता है। He is a Delhi resident. तो जब भी आप बोले वो दिल्ली का रहने वाला है, वो लखनऊ का रहने वाला है, वो मुंबई का रहने वाला है, तो हमेशा बोलिए दिल्ली रेजिडेंट, बॉम्बे रेजिडेंट। लखनऊ को लखनऊआइट्स बोलते हैं, वैसे तो दिल्ली वालों के लिए भी है, लेकिन ठीक है, हम बात कर रहे थे अपनी बोलचाल की। तो he is a Delhi resident and he does not like Mumbai. क्या वो ऊपर वाले कमरे में रहती है? Does she stay in the upstairs room? तो इसी तरह से अगर वो नीचे वाले कमरे में रहती है तो डाउन स्टेयर्स रूम। तो ये एक तरीका है। मुझे दूध वाली चाय पसंद है। I like tea with milk. दूध वाली चाय पसंद है। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको देखकर उन जुमलों की याद ज़रूर आई होगी जो हम आम तौर पर बोलते हैं और कभी गौर नहीं करते हैं जिन पर। फिर है ऊपर वाला हमको हर समय या हर वक्त देखता है। God watches us all the time. तो ये हमारी पेशकश थी आज की। वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद था या नहीं, आपकी राय का हमें कमेंट्स बॉक्स में इंतज़ार रहेगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।